हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज मैं बना रही हूँ भिंडी की एकदम चटपटी मसालेदार सब्ज़ी, जो कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बच्चे तो बच्चे, बड़े तो बड़े, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो एक बार मेरे तरीके से ये वाली रेसिपी ट्राई करिएगा। भिंडी तो किसे पसंद नहीं है, भिंडी तो सबको ही पसंद आती है। पर एक बार मेरे तरीके से इस तरीके से चटपटी मसालेदार भिंडी बना करके ज़रूर से ट्राई करिएगा और घर वालों को सर्व करिएगा। घर वाले भी खुश हो जाएँगे और डेली डिमांड करेंगे कि भिंडी ऐसे ही बनाइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो मैंने यहाँ पे भिंडी को अच्छे से धो करके रख दिया है। तो ये मैंने यहाँ पे 300 ग्राम जितना भिंडी वॉश करके रखा है। तो उसके लिए मैंने दो मीडियम साइज़ का प्याज और एक बहुत बड़े साइज़ का टमाटर ले लिया है। तो आप लोग दो मीडियम साइज़ का टमाटर भी ले सकते हैं। तो अब हम भिंडी को कट कर लेंगे। तो भिंडी को हम लोग दो कट करेंगे, उसके बाद फिर इसका चार चार पतला पतला पीसेस पीसेस बना लेंगे। तो अगर आप लोगों को क्वांटिटी ज़्यादा करना है ना तो इस तरीके से कट करके बनाएँगे ना तो बहुत सारे लोग खा पाएँगे। तो छोटे छोटे साइज़ में भी आप लोग कट कर सकते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और इस तरीके से भी कट करेंगे ना तो एकदम टेस्टी बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी जैसा भी लगता है थोड़ा सा और एकदम पतला पतला एकदम बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने सारा भिंडी इस तरीके से कट कर लिया है, देख सकते हैं एकदम पतले पतले स्लाइसेस में। तो जैसा हमने भिंडी कट किया था ना, सेम वैसे ही हम लोग टमाटर और ऑनियन को भी कट कर लेंगे। तो एकदम पतले पतले स्लाइसेस में इसे भी कट करेंगे। तो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कितना पतला रखना है। तो देख सकते हैं मैंने इतने मतलब एकदम बारीक जो पतला होता है ना, वैसे रखेंगे ना तो ऑनियन फ्राई करते करते ना वो एकदम क्रिस्पी सा आ जाता है। तो जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो ये एकदम बिरिस्ता जैसा बन जाता है तो बहुत अच्छा लगता है। तो भिंडी के साथ में ये वाला इस तरीके से बना करके ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो हम मैंने यहाँ पे ऑनियन को कट कर लिया है। अब हम लोग यहाँ पे जो टमाटर है वो यहाँ पे कट कर लेंगे। तो ऑनियन और टमाटर सेम साइज़ में ही एकदम पतले पतले स्लाइस में कट करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसे, टमाटर मेरा बड़ा था तो इसलिए मैंने इसे दो भाग में कट कर लिया है। तो मेरा टमाटर और ऑनियन दो हैं, दोनों मैंने इस तरीके से पतले पतले स्लाइस में कट करके रख लिया है। अब हम कढ़ाई बिठा देंगे। आपके पास अगर नॉन स्टिक पैन है तो आप वो ज़रूर से यूज़ करिएगा या एल्यूमिनियम का भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ दो चम्मच। तो मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल ऐड किया है। मस्टर्ड ऑयल ऐड करने से बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है भिंडी का। एक बार बना करके देखिएगा मस्टर्ड ऑयल में। यहाँ पे मैंने एक चम्मच जीरा और आधा छोटा चम्मच हींग ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद ऑनियन ऐड कर देंगे। अब ऑनियन हम लोग इसे फ्राई करेंगे बहुत अच्छे से, एकदम हल्का सा जैसे ही सुनहरा कलर हो जाएगा इसका, तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो ऑनियन देखिए मैं यहाँ पे फ्राई कर ले रही हूँ। तो ये क्या है ना, हमारा जब ऑयल में हम लोग ऐड करते हैं तो ये अपने आप खुल जाता है जब गर्म होता है ऑयल तो इसे तोड़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। फ्राई करते करते ये खुल जाता है अपने आप। तो देख सकते हैं आप लोग कितने पतले स्लाइस में मैंने कट किया है। जैसे ही ऑनियन हमारा हल्का फ्राई हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग मसाले ऐड करेंगे जो ड्राई वाले हैं। नमक, हल्दी, मिर्ची पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। तो सारा मैंने एक एक चम्मच ऐड किया है।
आप अपने अकॉर्डिंग नमक का टेस्ट करके आप लोग ऐड कर सकते हैं। तो मैंने एक चम्मच ही ऐड किया है। तो यहाँ पे इसे हम लोग थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो देख सकते हैं ऑनियन जो है ना हमारा एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी जैसा हो गया है मसाला डालने के बाद। तो मसाला मैंने पहले ही ऐड किया है, बाद में नहीं, क्योंकि इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे बहुत अच्छे से, मतलब मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसे हम लोग पाँच से सात मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम में कवर करके रखेंगे। इसे बीच में हिलाना नहीं है, बिल्कुल मिक्स नहीं करना है। तो देखिए मैं ढक्कन हटा करके आप लोगों को दिखाती हूँ कि पाँच से सात मिनट के बाद में आप लोग देख सकते हैं टमाटर, ये सॉरी हमारा भिंडी जो है ना वो एकदम हल्का सा देख सकते हैं नरम हो गया है। अब जैसे ही ये नरम हो जाएगा हम लोग यहाँ पे ऐड कर देंगे टमाटर। तो हमारा जो टमाटर है ना वो सारा ऐड करिएगा। टमाटर से ही हमारा जो टेस्ट, चटपटा जो टेस्ट आएगा ना वो आएगा। और यहाँ पे मैं एक और चीज़ डालने वाली हूँ, मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया टमाटर को और यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ चाट मसाला। तो अगर आप लोगों के पास आमचूर का मसाला है वो आप लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा बड़ा चम्मच जो चाट मसाला है वो ऐड किया है। इसे हम लोग अच्छे से मिक्स करके कवर कर देंगे तीन से चार मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम में। फिर हम इसे देखिए ढक्कन को हटाने के बाद में देख सकते हैं टमाटर भी हमारा ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट यहाँ पे हमारा सॉफ्ट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे बिना कवर किए ही इसे यहाँ पे जो हमारा कुक करेंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो बिना कवर किए कुक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं इसका जो टेक्सचर है एकदम चेंज हो गया है। और यहाँ देख सकते हैं ये ना नीचे स्टिकी हो गया है, मतलब हमारा नीचे से जैसे ही हमारा कढ़ाई में नगले लग, लगने लगेगा, स्टिकी होने लगेगा, तो हमारा समझ जाइएगा कि सब्जी जो है ना वो तैयार है। यहाँ पे कोरिएंडर लीव्स ऐड कर लें। कोरिएंडर लीव्स ऐड करने के बाद इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से चला लें और यहाँ पे हमारा सब्जी जो है बिल्कुल भी तैयार है। और इसे सर्व करें गरम-गरम दाल, चपाती या फिर राइस के साथ में सर्व कर सकते हैं। वैसे मैंने दाल, राइस, चपाती सभी बनाया था, लेकिन इतना टाइम नहीं था कि आप लोगों को सब कुछ मैं शेयर कर सकूँ, तो इसलिए मैंने एक ही सब्ज़ी यहाँ पे शेयर किया है। तो फ्लेम ऑफ कर दे और इसे ठंडा करके खाएं या फिर गरम-गरम ही सर्व करें। तो देख सकते हैं आप लोग एकदम चटपटा मसालेदार जो सब्जी है वो हमारा कितना सुंदर बन करके तैयार हो गया है। अब बारी है सर्व करने की। तो यहाँ पे हस्बैंड ऑफिस में है और अनु पढ़ाई कर रही थी। आज वैसे तो उसका छुट्टी होता है, स्कूल सैटरडे है तो, लेकिन वो पढ़ाई कर रही थी तो इसलिए मैंने उसे डिस्टर्ब नहीं किया। तो यहाँ पे मैं लेकर के आ गई हूँ अपनी छोटी वाली को। तो यहाँ पे हम लोग सर्व कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे सब्जी भी सर्व कर लिया है। आप लोग देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना अच्छा है, मतलब दिखने में भी एकदम सिंपल सादा सा, बहुत ज़्यादा मसाला ऐड नहीं किया है मैंने। जो नॉर्मल हमारा मसाला होता है, सब घर का ही बना हुआ है मसाला, तो वो मैंने ऐड करके इसे बनाया है। तो आप लोग ज़रूर से ये वाली रेसिपी ट्राई करिएगा। तो हमारी टकलू आ गई है मेरे साथ, मैंने उसे ले लिया था तो मैंने उसे टेस्ट करवाया है, उसे बहुत पसंद है। नहीं बोलना चाहिए, छोटे बच्चे हैं, नज़र लग जाता है बोलते हैं, लेकिन उसे ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगती है तो वो खा लेती है। तो देख सकते हैं ये खाने के बाद ने बाद में उसने फिर से मांगा था।
तो यहाँ मैं भी टेस्ट कर ले रही हूँ और बहुत अच्छा सब्ज़ी बना था। तो मैं तो हमेशा बनाती रहती हूँ तो मुझे बहुत पसंद है। इवन हस्बैंड तो को तो बहुत ज़्यादा पसंद है। वो तो बोले ही थे कि मैं नाइट में खाऊंगा, मेरे लिए रख देना। तो आज के लिए इतना ही। और ये वाली रेसिपी अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, फॉलो और कमेंट करना ना भूलें। Tata, bye bye, take care.